नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है Uber के शेयर्स कैसे बाय और सेल कर सकते हैं ग्रो ऐप के थ्रू। तो ये वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले देख लो दोस्तों, आपको जो है ग्रो ऐप को डेस्कटॉप मोड में ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे मुझे वॉलेट दिख रहा है। दोस्तों मैंने वॉलेट पे क्लिक किया। वॉलेट पे क्लिक करने के बाद यूएसडी बैलेंस दिख रहा है, इस पे क्लिक करना है। तो इतना अमाउंट आपका अवेलेबल है जिससे आप Investment और Trading कर सकते हो। अनसेटल्ड अमाउंट क्या होता है, जो पैसा सेटलमेंट नहीं हुआ है, जो भी आप इंट्राडे करते हो बाय और सेल, उसका पैसा सेम डे नहीं आता, उसका पैसा आता है नेक्स्ट वर्किंग डे 5 पीएम को। 7 पीएम से लेके 1:30 एम तक आप बाय और सेल कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो। कोई भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं है, ना बाइंग का ना सेलिंग का। सेलिंग का आपको सिर्फ 0.02 डॉलर पे करना है एक्सचेंज चार्ज, और कुछ भी चार्ज नहीं है यहाँ पे। मैं Investment पे क्लिक करता हूँ, जो भी है यहाँ पे आपका यूएस स्टॉक पोर्टफोलियो वैल्यू यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपका जो भी है Stocks यहाँ पे दिख जाएंगे आपको। मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ UBER, यहाँ पे Uber आ गया, टेक्नोलॉजी INC, यहाँ पे यूएस स्टॉक है, इस पे मैंने क्लिक किया। इसका प्राइस देखो 43.69 का है, मुझे बाई करना है। मिनिमम सबसे अच्छी बात क्या है कि आप मिनिमम एक डॉलर वन डॉलर से स्टार्ट कर सकते हैं। 0.25 डाल रहा हूँ, नहीं ले रहा है। मिनिमम वन, वन डॉलर से मैं स्टार्ट कर सकता हूँ, वन पॉइंट जो भी आपको डालना है पुट कर सकते हो। तो मुझे यहाँ टू डॉलर का बाई करना है, मैंने प्लेस कर दिया। यहाँ पे देखो प्राइस आपको दिख रहा है। एस्टिमेटेड शेयर्स मतलब क्या होता है, इतने शेयर्स जो है आपके पोर्टफोलियो में आने वाले हैं। 0.04578 शेयर्स जो है आपके पोर्टफोलियो में आने वाले हैं बाई करने के बाद। आपका वॉलेट बैलेंस यहाँ पे आपको दिख जाएगा। बाई के ऑप्शन पे क्लिक करो, आपका ऑर्डर प्लेस हो चुका है। डन के ऑप्शन पे क्लिक करो। यहाँ पे दोस्तों फिर वॉलेट पे आता हूँ मैं। वॉलेट पे आने के बाद यहाँ पे इंडियन बैलेंस, यूएसडी बैलेंस पे क्लिक करना है 65.14, जो आपका अमाउंट था वो आपका डिडक्ट हो चुका है टू डॉलर। अब दोस्तों जो है मुझे आना है Investment पे, इस पे मैंने क्लिक किया। यूएस Stocks में देख लो करंट वैल्यू आपका दिख जाएगा पोर्टफोलियो का। मैं नीचे आ रहा हूँ, Uber टेक्नोलॉजी यहाँ पे टू डॉलर का दिख रहा है। आपका सवाल आता है सर आपने स्टॉक तो बाई कर लिया, आप सेल कैसे करते हैं? सेल यहाँ पे दोस्तों स्टॉक के सामने आना, थ्री पॉइंट पे क्लिक करना, सेल के ऑप्शन पे क्लिक करना। यहाँ पे आपको मिनिमम वन डॉलर का सेल करना पड़ेगा। मैक्सिमम जितना आपका वैल्यू है उतना ही सेल कर सकते हो। यहाँ पे मैं थ्री लिखूंगा, नहीं लेगा। मुझे वन डॉलर का सेल करना, क्लिक कर दिया। प्राइस यहाँ दिख रहा है, मैं सेल के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे पिन पूछ रहा है, पिन पुट कर दो और सेल के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। जैसे ही करोगे आपका ऑर्डर प्लेस हो चुका है। मैं डन के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, पोर्टफोलियो यहाँ पे रिफ्रेश हो रहा है। नीचे आओगे Uber टेक्नोलॉजी देखो वन डॉलर, मतलब वन डॉलर का जो आपका Investment था वो सेल हो चुका था। इसमें ब्रोकरेज कितना लगने वाला है, कुछ भी नहीं, सिर्फ आपको एक्सचेंज चार्ज 0.02 डॉलर का जो है पे करना पड़ेगा सेलिंग साइड में, बाइंग साइड में कोई चार्ज नहीं है। अब दोस्तों मैं फिर से वॉलेट पे क्लिक करता हूँ। वॉलेट पे क्लिक करने के बाद यूएसडी बैलेंस पे आया, यहाँ पे देखो दोस्तों 15.69 हो गया, मतलब ये अमाउंट जो है मेरा अनसेटल्ड अमाउंट है, ये मेरा पैसा अभी तक आया नहीं है, ये आएगा नेक्स्ट वर्किंग डे 5 पीएम को। 7 पीएम से लेकर 1:30 एम तक मैं बाई सेल उस पैसे से और Trading कुछ भी कर सकता हूँ। तो दोस्तों ऐसे जो है आप Uber के शेयर्स को वन डॉलर में मिनिमम बाई और सेल कर सकते हैं ग्रो ऐप में। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat अकाउंट लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके आप ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पीएम लाइव आता हूँ, वहां पे आके पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।